पुलिस और इसोजी को बड़ी सफलता हाथ लगी है लूट और पुलिस पर हमला करने वाले बदमाशों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पकड़े के बदमाशों ने 11 मई को पुलिस पर फाइरिंग की थी बदमाश एक लूट करने के बाद भाग रहे थे जब पुलिस ने पीछा किया तो पुलिस पर फाइरिंग कर वहां से फरार हो गए जिने आज पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पकड़े के बदमाश श्यामू विनेश हैं जो फिरोजाबाद के रहने वाले हैं पकड़े के बदमाशों के कब्जे से दो तमंचा तीन सोने की अंगूठी भी बरामत की गई है पकड़े के बदमाशों पर दरजनों मुकद में आगरा में लूट डकैती छीनेती जैसी धाराओं में दरज हैं देखें जैसे कि फरवरी मही मही एक और छे तारिक को फत्याबाद ठानाचेतर में कस्वे में जो लूट पाथ हुई थी घरों में बुस बुस के उसी करम में जो हम लोगों पहले तीन लोगों भेज चुके हैं उसमें योगे पोदी और अजय और ये जो बाकी इसमें तीन लोग वांचेत चल रहे थे उसमें दो लोगों पकड़ा गया इस दोनों फत्याबाद के रहने वाले हैं यह कल शाम को इनको साड़े चार वजे फिरोजाबाद चौराहे पर जो हमारा फत्याबाद थाना शेतर के अंदर गाता है वहां पर पकड़े गा हैं यह बहुत ही शात्र किस्वम के अपर पर कई सारे मुकदमें हैं 307-392 के कई सारे लूट के मुकदमें हैं आगरा से भी हैं फिरोजाबाद ने बहुत हैं सब्सक्राइब कराईए और इनके प्लीस रिमांड लेके और भी बूस्ताज करके और भी जो बड़ा है यह जो पिसले जो पाकी जब हम लोगों ने पहले जो तीन लोगों पकड़ा था उस ताइम पे यह लोग आये थे तो यह मुटवेड बाग गये थे उस ताइम पे नोने फायर भी किया थे जो गैंगे वो छे लोगा गैंगे इनका जो लीडर था वो पहले जेल योगे जा तीन-चार लोग जब गैंग बना के जाते थे मोबाइल अपना नहीं यूज करते थे लेकिन फिर भी गरों में गुशते थे और फिर वहां पे लुटपात वगरा करते थे जो घर के सदस होते तो उनको बंदग बना लेते थे इस तरह के घटनाए करते थे